नमस्कार, आप देख रहे हैं Asia News India. मैं आपके साथ प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ। आइए आज की खबरों पर एक नज़र डालते हैं। पहली बार डेंगू के तेरह हजार से ज़्यादा केस। राजस्थान में डेंगू से चौंतीस मौत, जयपुर, कोटा और जोधपुर समेत बारह जिले डेंजर जोन में। कोरोना के बाद अब डेंगू ने राजस्थान में कहर मचा दिया है। प्रदेश में पहली बार हुआ है जब डेंगू के तेरह हजार सात सौ उनसठ से ज़्यादा मरीज मिल चुके हैं। अब तक चौंतीस से ज़्यादा लोगों की जान चली गई है। इससे पहले तेरह हजार सात सौ छः केस साल 2017 में आए थे, जो कि किसी साल में मिले डेंगू के मरीजों से सर्वाधिक थे। इस बार राजस्थान के सभी 33 जिले भी डेंगू के जद में आ चुके हैं। जयपुर, कोटा, जोधपुर समेत 12 ऐसे जिले हैं जहां हालात बेकाबू हैं। इन जिलों में 400 या उससे ज़्यादा केस सामने आ चुके हैं और डेंजर जोन में हैं। डेंजर जिलों की सूची में सबसे पहला नंबर राजस्थानी जयपुर है। जयपुर में अब तक दो हज़ार पाँच सौ बासठ से ज़्यादा केस आ चुके हैं। वहीं इस बीमारी से अब तक पाँच लोगों की मौत हो चुकी है। जयपुर के बाद कोटा दूसरा जिला है जहां सबसे ज़्यादा तेरह सौ मरीज मिले हैं। वहीं पूरे प्रदेश में अब तक डेंगू से चौंतीस से ज़्यादा लोगों की मौतें हो चुकी है। जयपुर, कोटा जिलों के अलावा बीकानेर, अलवर, धौलपुर, झालावाड़, करौली, उदयपुर, बाड़मेर, भरतपुर, चूरू और जोधपुर डेंजर जिलों की कैटेगरी में शामिल हैं। इन जिलों में 400 से 1000 के करीब मरीज आ चुके हैं। झालावाड़, धौलपुर, करौली, चूरू, बाड़मेर जैसे छोटे और कम आबादी वाले जिलों में भी डेंगू ने कहर मचा रखा है। डेन टू वेरिएंट का असर लीवर और फेफड़े पर करता है इफेक्ट। इस बार राजस्थान में सबसे ज़्यादा केस बढ़ने का कारण डेंगू का डेन टू वेरिएंट है। यह मरीज के लीवर और फेफड़े पर इफेक्ट करता है। एक्सपर्ट के अनुसार इस वेरिएंट का असर सबसे पहले पेट पर होता है। मरीज को पेट दर्द के साथ बुखार की शिकायत होती है। शुरुआती बुखार में प्लेटलेट्स कम नहीं होते और इस वेरिएंट का असर भी नहीं दिखता। यह वेरिएंट गॉल ब्लेडर, लीवर और फेफड़े पर इफेक्ट करता है। गॉल ब्लेडर में सूजन, लीवर का साइज बढ़ने, पेट या फेफड़ों में पानी बढ़ जाता है। डोर टू डोर सैंपलिंग शुरू। प्रदेश में बढ़ते केस को देखते हुए चिकित्सा विभाग ने डोर टू डोर सर्वे शुरू करवा दिया है। टीम की ओर से जिन घरों में संदिग्ध लोग मिल रहे हैं, उनके मौके पर ही ब्लड सैंपल लेकर हाथों हाथ लैब जांच के लिए भिजवाया जा रहा है। इसके अलावा जिन इलाकों में ज़्यादा मरीज मिल रहे हैं, वह वहाँ नगर निगम और नगर पालिकाओं से विशेष फार्मिंग और लार्वा खत्म करने के लिए दवाइयों का छिड़काव करवाया जा रहा है।
जयपुर में कोटपुतली, परकोटा, मानसरोवर सबसे खतरनाक क्षेत्र। जयपुर सीएमएचओ की रिपोर्ट देखें तो जयपुर में चौंतीस सौ से ज़्यादा डेंगू के केस अब तक मिल चुके हैं। एरिया वाइज स्थिति देखें तो ग्रामीण इलाकों में कोटपुतली, विराटनगर और सांगानेर में सौ से ज़्यादा मरीज मिले हैं। कोटपुतली एरिया सबसे खतरनाक है, जहां 707 से ज़्यादा मरीज डेंगू के अब तक मिल चुके हैं। वहीं शहरी सीमा में मानसरोवर, मालवीय नगर, प्रताप नगर, जगतपुरा और परकोटा, मुरलीपुला, राजा पार्क और झोटवाड़ा एरिया में भी डेंगू का कहर है। तो आज के लिए इतना ही। आगे तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। धन्यवाद।